अलाग रसुलों से फर्माते हैं सही तिर्मी जी की रिवायत है अदीश नमबर 3545 कि उस आदमी की खाक नाग जो है खाक आलू दो नाग यह नहीं कि मिट्टी में मिल जाए अब किती बड़ी बद्वा अगर इसको गोर करे तो यह नहीं कि मिट्टी में कि मिलता हूँ मरने के बाद तो कितनी सरी अल्लाग रसुलों नहीं इसको बद्वा दी किसकी जो है या फिर मुहावरतन भी कहा जाता अरब के अंदर तो यह के उस वक्त कि किसकी खाक आलू दो कि जब मेरा नाम लिया जाए और मुझ पर दुरूद ना भेजी उसके लिए वही दे खासकर क्या कौन सा नाम मुहमद वही जब भी नाम आये तो हमको दरूद वेजना लाजमी है यह तो उसके लिए बद्वा भी सुनाए गई है और एक जगे तो आमीन कहे कर बद्वा की गई है आमीन कहा अल्ला कि रसुल्य ने यह मुस्तदर मुस्तदर्क हाकिम की रिवायत हदीस गार मारा की रसुल्य ने फर्माएं कि मिंबर पर चड़े र स्युल्य आपने कि आप पुरा उन्हामने वाक्या बताया कि जिवरी लाए हैं और मुझसे और मुझसे के रहेते उन्हने मिंबर भंगाए है और उस आदमी के लिए हलाकत हो बर्बादी हो जो जिसके सामने मेरा नाम लिया जाए और मुझे पर दुरूद ना भेजे तो उन्होंने का जिब्रेल ने के नभी नभी ﷺ कहो आमीन तो मैंने का आमीन तब देखे मलाइका के अंदर सबसे अबजल फरिष्टे अंबिया के अंदर सबसे अबजल रसूल और वो दुआ कर रहे हैं और आमीन वो कह रहे हैं कितनी बड़ी वही थे कि नाम लिया जाये था और कोई उसको ना पड़े तो दुरूद उनको फजलत मिलती है और एक रिवायत ना परमाएं कि वो शक्स बकील है और कंजूस है ये सुनन तिरमेजी की रिवायत है अदिस नमब तीन अजार पांसो चीहालिस कि वो आदमी बकील और कंजूस है जिसके पास मेरा नाम लिया जाए और मुझे पर दुरूद उसलाम ना भेजे तो वो कंजूस आदमी है बकील आदमी है वो दुरूद के अलफाज क्या है दुरूद के अलफाज वही है जो हम अजान के बाद हमको पढ़ने के लिए कह गए जिसको हम दुरूद इबराहीमी कहते है जो सभी बुखारी के रिवायते अदिस नमबर 3360 के लाहुमा सली अला मुहमदी वाला ले मुहमद के मसली ताला इबराहीम वाला ले अला इबराहीम ना के मिदु मजीद ये पूरी जो हम को याद दे तकरिमें सब्सक्राइब होती जो सब्सक्राइब होती